अस्सलाम वालेकुम viewers and welcome to my channel healthy and beautiful pets. Viewers कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। व्यूअर्स आज की वीडियो में जो है मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अगर आप लोग परिंदे पालते हैं, जानवर रखते हैं, तो आप लोगों को जो है किन किन दवाइयों की ज़रूरत है, कौन कौन सी मेडिसिन्स और दवाइयाँ जो है वो आप लोगों के पास होनी चाहिए। तो वीडियो को करते हैं स्टार्ट। वीडियो को जो है मुकम्मल देखिएगा क्योंकि आज की वीडियो जो है बहुत ही मालूमाती वीडियो होगी आप लोगों के लिए, क्योंकि इस एक ही वीडियो में जो है मैं आप लोगों को जितनी भी जो काम की ज़रूरी दवाइयाँ हैं उन सब के बारे में बता दूंगा। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट।
तो व्यूअर्स ये है सारे वो सिरप, कैप्सूल्स और टैबलेट्स वगैरह जिनकी जो है हमें ज़रूरत होगी, यानी कि वो लोग जो परिंदे वगैरह मुर्गियाँ वगैरह रखते हैं तो उनके पास ये सारे जो है मेडिसिन जो है होनी लाज़मी हैं, क्योंकि आप लोगों के पास ये सब चीज़ें होंगी तो आप लोग फ़ौरन जो है अपनी किसी भी मुर्गी को या किसी परिंदे कुछ भी होगा तो आप लोग उनको जो है फ़ौरन ट्रीटमेंट कर सकते हैं। वैसे तो मैं इन सब पे जो है वीडियोस बना चुका हूँ और तकरीबन सब पे ही बनाई है, जिस पर नहीं बनाई उसके बारे में जो है आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में बता दूंगा। और इस वीडियो में जो है आज मैं सब चीज़ों के बारे में आप लोगों को ये जितनी भी मेडिसिन आप लोग देख रहे हैं और एक दो मेरे पास इस वक्त नहीं भी है उसके बाद उन बारे में भी जो है मैं आप लोगों को बता दूंगा किस लिए इस्तेमाल होती है। तो सबसे पहले जो है हम शुरू करते हैं ब्रोफेन पे। तो इस पर जो है मैं पहले से ही वीडियो बना भी चुका हूँ, वो वीडियो भी आप लोगों ने काफ़ी पसंद की, काफ़ी देखी भी है। तो ये जो है गले ख़राब और बुखार के लिए और कोई पेन वगैरह हो रहा हो मुर्गियों को तो उसके लिए जो है इस्तेमाल करते हैं हम, और ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है क्योंकि इसके मुझे बहुत अच्छे रिज़ल्ट्स मिले हैं। मैं आप लोगों को पहले भी बता चुका हूँ, ये बहुत इफ़ेक्टिव है। इसको जो है आप लोग किस तरह से इस्तेमाल करना है वो तो आप लोग उसी वीडियो में देख लीजिएगा, और बाकी किस किस चीज़ के लिए इस्तेमाल करते हैं वो मैंने आप लोगों को बता दिया। इसके बाद जो है मेरे पास हैं ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन डाईहाइड्रेट कैप्सूल्स, इनके ऊपर इनका नाम भी लिखा हुआ है, इस पर भी मैं वीडियो बना चुका हूँ। तो ये जो है सांस वगैरह की जो तकलीफ़ होती है मुर्गों में, जिसमें सी आर डी आ जाता है, Chronic respiratory disease वगैरह, उसके लिए ये बहुत मुफीद है। प्लस ये एक एंटीबायोटिक है, तो वैसे भी आप लोग इसको अपनी मुर्गियों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। बिल्कुल ये अच्छा कैप्सूल है, बहुत अच्छा इसका रिज़ल्ट है, तो इसको आप लोग अपने पास लाजमी रखा करें। ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन डाईहाइड्रेट इसका नाम। इसके बाद है पैनाडोल, और पैनाडोल टैबलेट जो है बुखार के लिए, दर्द वगैरह के लिए इसका मुर्गियों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं आप लोग अपनी मुर्गियों के लिए। इसका भी फास्ट रिज़ल्ट है। और ये पैनाडोल प्लेन है और पैनाडोल एक्स्ट्रा आती है। अगर पैनाडोल प्लेन आप खिलाएँ तो इसको भी आप लोग थोड़ी सी हाफ़ कर लें और करके खिलाएं, अगर पूरी भी खिलाएं तो कोई इसका इतना इशू नहीं है, लेकिन अगर पैनाडोल एक्स्ट्रा आप लें तो वो आप लोगों ने हमेशा हाफ़ ही खिलानी है अपनी मुर्गी को, और सुबह शाम ही आप लोग खिला सकते हैं। इससे बुखार फ़ौरन जल्दी ख़त्म होता है और कोई पेन वगैरह हो तो वो भी जल्दी ख़त्म हो जाती है। उसके बाद जो है मेरे पास हैं वाइडेलिन ड्रॉप्स, वाइडलिन सिरप भी आता है और मेरे पास है वाइडलिन ड्रॉप्स। ये ड्रॉप्स जो हैं मैं अपने बजीज़ के लिए इस्तेमाल करता रहा हूँ। उनके पानी में जो है मैं ये मिक्स कर देता था, तो उनमें जो भी विटामिन्स की जो डेफिशिएंसी होती थी या जिन विटामिन्स की उनको ज़रूरत होती थी वो विटामिन्स जो है उनको मिल जाते थे। अब वाइड वाइडलिन ड्रॉप्स ही आप लोगों ने क्यों लेने हैं, क्योंकि ये बच्चों के लिए इस्तेमाल होता है, जैसे कि इसके ऊपर लिखा भी हुआ है कि ये इन्फेंट्स के लिए है, यानी कि छोटे बच्चों के लिए। तो ये हमारे बजीज़ के लिए जो है छोटे परिंदे हमारे जो हैं फिंचिस वगैरह, डव्स जितनी भी होती हैं या फिर कबूतर और तोते जो भी हैं, ये छोटे हमारे जो परिंदे हैं उनके लिए ये मुफीद रहेगा। और उनके पीने का पानी में जो है आप लोग इसको मिक्स कर सकते हैं, तो इसके बहुत ही कमाल के रिज़ल्ट्स हैं। मैं ज़्यादातर जो है अपने बजीज़ के लिए इन ड्रॉप्स को इस्तेमाल करता हूँ, क्योंकि बजीज़ में जो है जब तोतों में अगर किसी चीज़ की कमी होगी तो जब वो बच्चे निकालते हैं, जब उनकी ब्रीड करते हैं तो उनके बच्चों में भी जो है फिर वो कमियां ज़ाहिर होने लग जाती हैं, जैसे कि उनके पाँव वगैरह टेढ़े होते हैं, चोंच में कोई ना कोई मसला होता है, उनके पर झड़े हुए से रहते हैं। तो इसका मैं इस्तेमाल करता ही रहता हूँ। और साथ में खुराक भी अच्छी रखें। अगर आप लोग खुराक अच्छी नहीं रख रहे तो इसका इस्तेमाल लाजमी अपने बजीज़ के लिए करें, वाइडलिन ड्रॉप्स। और मैं आप लोगों को खोल कर भी दिखा देता हूँ। तो ये इस तरह का है, इतनी सी इसकी ये बॉटल है और साथ में इसके ड्रॉपर दिया हुआ है। इस ड्रॉपर की मदद से जो है आप लोग पिला तो बजीज़ को खैर नहीं सकते, लेकिन अगर मुर्गियों वगैरह को पिलाना चाहें तो पिला सकते हैं। और ये जो है आप लोग पानी में बजीज़ के मिक्स कर दें। उसके बाद है मेरे पास फ्लेजल टैबलेट। ये मुर्गियों को जो है कोई पेट की ख़राबी हो जाए, मोशंस वगैरह के लिए हम फ्लेजल टैबलेट इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसे मैं पहले जो है कैप्सूल्स का भी बता चुका हूँ जिनका नाम था इमोडियम, वो इससे भी ज़्यादा जो है इफ़ेक्टिव हैं, बहुत जल्दी जो है उनका असर होता है और बहुत जल्दी मुर्गियाँ जो है ठीक हो जाती हैं। मैं फ्लेजल का कम ही इस्तेमाल करता हूँ अपनी मुर्गियों के लिए, लेकिन इमोडियम कैप्सूल्स जो हैं वो मुझे मेडिकल स्टोर से इस वक्त मिले नहीं, तो उनकी जगह जो है मैं फ्लेजल टैबलेट्स ही ले आया। लेकिन ज़्यादातर जो है मैं अपनी मुर्गियों के लिए सिर्फ़ और सिर्फ इमोडियम कैप्सूल्स का इस्तेमाल करता हूँ। और फ्लेजल का जब मैंने इस्तेमाल करना हो तो इसको मैं हाफ़ खिलाता हूँ, लेकिन इमोडियम कैप्सूल जो है वो मैं पूरा अपनी मुर्गी एक जो बड़ी मुर्गी होती है उसको एक पूरा खिला देता हूँ। और इसके बाद जो है इवियन कैप्सूल्स है, और ये इवियन कैप्सूल जो है विटामिन ई की डेफिशिएंसी को जो है पूरा करता है, क्योंकि मुर्गियों में जो है जो अंडे देने वाली मुर्गियां हैं, जाहिर सी बात है जब उनको खुराक प्रॉपरली नहीं मिल रही होती तो उनको जो है अंडे दे रही होती हैं और खुराक भी प्रॉपरली नहीं मिलेगी तो उनके विटामिन ई की डेफिशिएंसी भी हो जाती है। वैसे मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में जो आप लोगों को बता दी थी वो बेहतरीन खुराक है, अगर आप लोग उसी का इस्तेमाल करते रहेंगे तो आप लोगों को विटामिन ई के इस कैप्सूल की ज़रूरत पड़ेगी ही नहीं कभी भी। आप लोग सिर्फ जो है उसी का जो है इस्तेमाल करते रहें, इंशाल्लाह बेहतरीन रिज़ल्ट आप लोगों को मिलेगा। इसके बाद जो है मेरे पास है सेप्ट्रान सिरप, और सेप्ट्रान सिरप जो है मैं पहले अपनी वीडियो में बता चुका हूं कि छोटे चूज़ों और मुर्गियों के जब चिचक वगैरह मुंह पर होती है तो उसके लिए जो है आप लोग सेप्ट्रान डी एस का इस्तेमाल कर सकते हैं। मुंह पर दाने वगैरह जो है तो उसके लिए सेप्ट्रान जो है ये बहुत मुफीद है। और साथ में मैंने टैबलेट्स भी बताई थी, वो टैबलेट्स भी इस वक्त मेरे पास नहीं है। तो सेप्ट्रान डी एस जो है मुर्गियों के मुंह पर कोई दाने वगैरह हों तो उसके लिए बहुत ये मुफीद है, तो इसका भी जो है आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। इस्तेमाल कैसे करना है वो मैं उस वीडियो में बता चुका हूँ। इसके बाद है मेरे पास लाइसोवेट सिरप, एक बहुत ही बेहतरीन सिरप है ये, क्योंकि ये जो है मुर्गियों में जितनी भी विटामिन्स की कमी होती है उन सब डिजीज़ को सॉरी उन सब डेफिशिएंसी को जो है डेफिशिएंसीज को जो है पूरा कर देगा, और जिन विटामिन्स की मुर्गियों को ज़रूरत होती है वो विटामिन्स जो है उनको मिल जाते हैं। इसके अलावा भी कुछ टैबलेट्स और हैं जो इस वक्त मेरे पास नहीं हैं, लेकिन ये सारी वो दवाइयाँ हैं, वो टैबलेट्स हैं, वो सिरप्स हैं जिनकी आप लोगों को ज़रूरत होती है, और जो परिंदे जो मुर्गियाँ रखते हैं उनको जो है इन सब चीज़ों की लाज़मी जो है ज़रूरत होती है, और ये सारी चीज़ें जो है आप लोगों के पास लाज़मी होनी चाहिए। तो ये जो है आज मैंने इस वीडियो में कंप्लीट जो है सब चीज़ों के बारे में बता दिया है, लेकिन फिर भी अगर कोई चीज़ आप लोगों को समझ ना आई हो तो आप लोगों ने बस कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछ लेना है, आप लोगों को आपकी आपके सवाल का जो है जवाब मिल जाएगा। प्लस वीडियो को जो है यार ज़रूर लाइक कर देना, और अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हैं या आप लोग मेरी वीडियोस को जो है सिर्फ देखते हैं लेकिन आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, तो प्लीज़ यार चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, और साथ में छोटा ही छोटी सी जो है घंटी लगी होती है, बेल आइकन जिसको हम कहते रहते हैं, उसको जो है आप लोगों ने ज़रूर प्रेस करना है ताकि मेरी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। सो व्यूअर्स, ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो। वीडियो पसंद आई तो लाइक और शेयर ज़रूर करना है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।